सावन सोमवार की शुरुआत हो गई है। सनातन धर्म में श्रावण मास का विशेष महिमा बताई गई है। खास तौर से भगवान शिव की आराधना और उनकी भक्ति के लिए कई हिंदू ग्रंथों में इस माह को विशेष महत्व दिया गया है। यह भी माना जाता है कि यदि सावन माह में भगवान शिव की विशेष पूजा अर्चना की की जाए तो उनकी कृपा बड़ी आसानी से पाई जा सकती है। पूरे सावन महीने में भक्त भगवान शिव की भक्ति में लीन होते हैं। ऐसे में देखने को मिल रहा है मुंबई के कांदिवली पूर्व में कांग्रेस नेत्री, पूर्व मुंबई कांग्रेस महिला अध्यक्ष, पूर्व नगर सेविका डॉक्टर अजंता यादव द्वारा पूरे सावन माह में वार्ड में शिव चर्चा का आयोजन किया जा रहा है। इस सोमवार भगवान हनुमान के मंदिर में शिव चर्चा का आयोजन किया गया, जहां पर भजन कीर्तन किया गया। बड़ी संख्या में महिलाएं भी मौजूद रही, भक्ति में लीन नजर आई। डॉक्टर अजंता यादव पूजा अर्चना करती दिखी। इस दौरान कैमरे में कैद हुई। मीडिया से बातचीत में क्या कुछ कहना था डॉक्टर अजंता यादव, साथ ही मौजूद जनता का, देखिए मुंबई से इस खास रिपोर्ट में।
आज मैंने यहाँ पे श्री राम नगर है, ये हनुमान नगर का एक पट्टा है श्री राम नगर, जिसमें यहाँ काफ़ी उत्तर भारतीय महिलाएं भी रहती हैं और श्रावण महीना है और इसलिए मैं यहाँ पे शिव चर्चा मैंने आयोजित किया है और पॉकेट पॉकेट में सब जगह कर ही रही हूँ। पूरे महीना भर ये शिव चर्चा चल रही है। इसमें मुझे ये महसूस होता है कि इस वक्त जो महिलाएं हैं उनमें मैं भक्ति दे देख रही हूँ भगवान शंकर के प्रति। शिव शिव चर्चा रखने से दुख दूर होता है, लोगों को बहुत ही आनंद मिलता है। तो ये आनंद अगर हम किसी के साथ बांट रहे हैं और ख़ासकर मेरी महिलाओं के साथ बांट रहे हैं तो उसमें मुझे बहुत ही आनंद और खुशी मिलती है। ये मैंने श्रावण महीने में चालू किया है, अब ये पूरा श्रावण चलेगा। गणपति गणपति आने तक हम हर जगह ये हर हफ्ते हफ्ते में एक दो या तीन बार हर मंदिरों में हनुमान नगर के ये शिव चर्चा हम रखवा रहे हैं। शिव गुरु जी से मैंने ये माता मांगा है कि आने वाले चुनाव में मुझे पूरे बहुमत से यहाँ से जिता के फिर एक बार हनुमान नगर के लोगों की सेवा करने का मौका मिले। ये मेरी प्रार्थना है शिव गुरु महाराज से कि हमेशा हमको जिताया, इस बार भी हमको जिताए। इसलिए
जिस तरह से ई डी का भी दबदबा बन रहा है और संजय राउत जी को हिरासत में लिया गया, उस पर आप क्या कुछ बना कहना चाहेंगे?
ई डी का जो दबदबा बन रहा है ये तो सारा देख रहा है, देश देख रहा है कि ये बिल्कुल गलत है। जिस तरीके से बी जे पी सरकार, मोदी सरकार हर एक के ऊपर ई डी का दबाव डालती है और गलत तरीकों से उनको अरेस्ट करती है, इसका हम पूरी तरह निषेध करते हैं, विरोध करते हैं। संविधान के खिलाफ सरकार जा रही है, संविधान का पूरा नाश हो रहा है, चूर चूर हो रहा है। बस प्रार्थना शिवगुरु से फिर एक बार करती हूँ कि बी जे पी सरकार हटाए, कांग्रेस लाए।
ऐसे में काफी पार्टी है, जैसे कांग्रेस हुआ और शिवसेना हुआ, काफी जो है ई डी शिकार हो कर रही है, कांग्रेस हुआ या शिवसेना हुआ, तो इस पर आप किस तरह से देखती हैं और क्या कहना चाहेंगे?
नहीं नहीं, जो जहाँ जहाँ सरकारें बी जे पी की नहीं है वहाँ वहाँ इन्होंने ई डी का दबाव डाला है। मुझे आपके माध्यम से मोदी मोदी जी को ये पूछना है कि क्या बी जे पी के एम एल ए जो भी प्रतिनिधि है, क्या वो बिल्कुल आ, आ, साफ है, साफ सुथरे हैं, क्या उनमें कोई दाग नहीं है? तो इस तरीके से सिर्फ जहाँ पे बी जे पी के विरोध सरकार है उधर ही इन्होंने तकलीफ देने का काम किया है, जैसे महाराष्ट्र में।
मैम, महंगाई को लेकर क्या कुछ कहना चाहेंगे? इस तरह देश में महंगाई
जो यही तो मैं कहना चाहती हूँ कि ई डी का दबाव ला के महंगाई का जो मेन मुद्दा है उसको हटाने की कोशिश की जा रही है। महंगाई आज कितनी बड़ी मुद्दा है, आज महिलाओं के लिए गैस सिलेंडर ग्यारह सौ के ऊपर हो चुका है। महिलाएं अपने किचन का बजट पूरा खराब कर चुकी हैं, घर में चूल्हा भी नहीं जल सकता है गरीबों के। उसके अलावा सब्जियां कितनी महंगी है, दालें महंगी होंगी, तेल महंगा हो गया, ये सारी चीज़ तो मोदी जी को दिख ही नहीं रही है। मोदी जी इस सारी चीज़ में अंधे हो गए हैं। तो आपके माध्यम से मैं कहना चाहती हूँ कि जागो जागो, लोगों को कहना चाहती हूँ कि जागो और महंगाई के विरोध में सब आगे आओ और बी जे पी सरकार को हटा के जो हमारी सरकार है, जो गरीबों की सरकार है, जो महिला सरकार है, जो किसान सरकार है, ये सारे सरकार हमारी कांग्रेस सरकार आदरणीय सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के नेतृत्व में इस बार बी जे पी सरकार को हटाना होगा और हमारे साफ सुथरे कांग्रेस सरकार को लाना होगा।
मैम, पंद्रह अगस्त आ रहा है तो क्या कुछ तैयारी है आपकी पंद्रह अगस्त को लेकर?
हाँ, पंद्रह अगस्त को हम हर हर पॉकेट में, हर चाली में झंडा वंदन करते हैं और देश का एक बहुत बड़ा उस दिन प्रोग्राम है, आज़ादी का दिन है, तो बहुत ही अच्छी चीज़ है जिससे हम जैसे अंग्रेज़ों से आज़ाद हुए थे वैसे बाबा भोलेनाथ से यही प्रार्थना करती हूँ कि ये चोरों से हमको आज़ाद करे, बी जे पी से हमको आज़ाद करे।
हम बोलना चाहते हैं कि हमारी मैडम जो है हमें हमें हमेशा सपोर्ट करती हैं। भगवान करे शिव जी इनको ऐसे आगे बढ़ाते रहे, इनके साथ में हम भी आगे बढ़ेंगे। हमारे एरिया का बहुत ध्यान देती हैं, चाहे छोटा छोटी बात हो चाहे बड़ी बात हो, इसमें हमेशा शामिल रखती हैं। और शिव जी का आशीर्वाद इनके ऊपर हमेशा बनाए रहे, हम सब भक्तों पे बनाए रहे। और धन्यवाद जी।
दौड़ के आते हैं, काम काम करते हैं। मैडम हमारी बहुत अच्छी हैं, हम लोग की सहायता, महिलाओं की सहायता बहुत करती हैं वो।
हनुमान नगर के लिए बहुत कुछ की है।
अजंता यादव जो हमारी मैडम है, उन्होंने जो कार्यक्रम रखा है, इससे सारी पब्लिक लोग खुश है। और मतलब कैसा है कि हमारी जो मैडम है वही हर बार जीत के आवे और ऐसा प्रोग्राम हर दम करते रहे, इससे सारी पब्लिक खुश है उनके लिए।
हर मुसीबत में हमारे साथ में कंफर्टेबल रहती है। जब हम हम लोग को कॉल करेंगे आधी रात को करेंगे तब वो हमारे साथ में रहती है। इसलिए मैम हर पल हमारे साथ है और एक सहेली की तरह। तो हमें हम ये चाहते हैं कि हमारे इस एरिया में वो जीत के आवे और हमारे जैसे पहले काम करती थी, पहले जीती थी, ऐसे वो हमारे लिए काम करे और हम उसके धन्यवाद देते हैं कि हमारे लिए हमेशा खड़ी रहती है।
इसी चर्चा के विषय में मेरा मैडम बहुत अच्छी एरिया के लिए बहुत सही है। जो कहना है वो हम लोग करें, वो हम लोग मैडम से खुशी है, सब सुविधा देती है मैडम। इसके लिए उसको चर्चा में शामिल है। उनका हार जीत में हम जीत हमेशा शामिल है। हाँ, इसके लिए हम लोग के लिए खुश रहते हैं कि अपना हमेशा एरिया संभाल के रखती है, इसलिए चर्चा हम लोग रखे थे। मैडम का
हमारी मैडम हमारे लिए भगवान है, किधर भी जाओ हमारे साथ रहती है, हमको भी साथ लेके चलती है। जो भी काम होता है हम लोग उनके साथ रहते हैं, हमारा काम वही करती है। कुछ भी सुख में हो सुख में हो हमारी मैडम हमारे साथ रहती है। किधर भी कुछ भी प्रॉब्लम हो तो हमारी मैडम हमारे साथ होती है।
आप देख रहे हैं सक्षम न्यूज़ इंडिया, सबसे पहले सबसे तेज।